नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से bihar board class 10th का objective questions answer करने वाले हैं, जिसमें साइंस का बायो का क्वेश्चन इसमें होगा, टोटली बायो का क्वेश्चन होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। bihar board के लिए आपको जो एग्जाम आने वाला है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर ये वीडियो होगा। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? तो ये होता है रंध्र में। अगला क्वेश्चन है, स्लाइड को सर्वप्रथम कंपाउंड माइक्रोस्कोप से देखा जाता है। तो ये देखा जाता है टेन एक्स पर। ये टेन एक्स से जूमिंग की तरह है, जैसे मोबाइल में जूमिंग होता है। अगला क्वेश्चन है, रक्त का कौन सा अवयव घायल स्थान से रक्त स्राव के मार्ग को स्वतः को थक्का बनाना, थक्का बनाकर अवरुद्ध करता है? तो ये क्या कौन सा होता है जो ब्लड को थक्का बनाता है और ब्लड को ज़्यादा गिरने नहीं देता है कट लगने पर? तो वो होता है लसिका। अगला क्वेश्चन है, हृदय से रक्त यानी रुधिर को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है। तो इसमें पंप किया जाता है किसके द्वारा? तो किया जाता है निलय द्वारा। ये हार्ट का भाग है निलय। अगला क्वेश्चन है, पादप में जाइलम उत्तरदायी है। तो पादप में जाइलम उत्तरदायी होगा ऑप्शन ए, जल का वहन के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कोशिका का ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है? तो कोशिका का ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है एटीपी को। अगला क्वेश्चन है, आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। तो आहार नाल का सबसे लंबा भाग हो जाएगा यहाँ पे छोटी आंत। छोटी आंत आहार नाल का सबसे बड़ा लंबा भाग होगा। अगला क्वेश्चन है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। तो स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक हो जाएगा इनमें से सभी, यानी सी ओ टू भी, क्लोरोफिल भी और सूर्य प्रकाश भी। अगला क्वेश्चन है, इन ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन एक हार्मोन है। ऑक्सीजन क्या है? हार्मोन है। अगला क्वेश्चन है, द्विखंडन होता है। तो द्विखंडन क्या होता है ये बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, द्विखंडन अमीबा में, अमीबा में होता है। अगला क्वेश्चन है, इथाइल एल्कोहल किस प्रकार के श्वसन में बनता है? तो इथाइल एल्कोहल बनता है अवायवीय में। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण होता है। तो प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? कवकों में या किसमें? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण होता है। अगला क्वेश्चन है, हरे पौधे कहलाते हैं। तो हरे पौधे क्या कहलाते हैं? उत्पादक। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन बाहर निकलता है। तो ये निकलता है जल से।
अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क उत्तरदायी है। तो ये उत्तरदायी है इनमें से सभी में, यानी सोचने के लिए भी, हृदय स्पंदन के लिए और शरीर का संतुलन बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, मैग्नीशियम पाया जाता है। तो मैग्नीशियम पाया जाता है क्लोरोफिल में। अगला क्वेश्चन है, पौधों में श्वसन क्रिया के अंतर्गत एडीपी के टूटने से कितना ऊर्जा मुक्त होता है? तो ये मुक्त होता है three point five K joule mole, three point five K joule mole by mole होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसा बना रहता है? तो ये बना रहता है प्रकाश संश्लेषण। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? तो ये होते हैं चार। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय का औसतन प्रकुचन दाब है लगभग, तो ये लगभग दाब होता है एक सौ बीस M M G M M H G. मानव हृदय का औसतन प्रकुचन ये बीपी का ही होता है, हाईएस्ट दाब एक सौ बीस एम एम जी एच हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस भाग में होता है? तो ये होता है पत्ता में। अगला क्वेश्चन है, यकृत से निम्न में से कौन सा रस निकलता है? यकृत लीवर को ही बोलते हैं, तो ये रस निकलता है पित्त रस। अगला क्वेश्चन है, इनमें सामान्यतः किसका उपयोग कोशिका द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए होता है? तो होता है ग्लूकोज का। अगला क्वेश्चन है, डायलिसिस मशीन द्वारा रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया कहलाता है, तो ये कहलाता है हीमोडायलिसिस, हीमोडायलिसिस कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः ग्लोरो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में निम्नांकित में कौन सा उपस्थित नहीं होता है? तो वो होता है एल्बुमिन उपस्थित नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, जीवों के शरीर के उपापचयी क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न अवशिष्ट पदार्थों का निष्कासन कहलाता है, तो ये कहलाता है उत्सर्जन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन प्रोटीन एवं एमिनो अम्ल के विखंडन से बनता है? तो बनता है इनमें से सभी, यानी यूरिक अम्ल भी बनता है, अमोनिया भी बनता है और यूरिया भी बनता है। अगला क्वेश्चन है, यूरिया रक्त में कहाँ से प्रवेश करती है? तो यह प्रवेश करते हैं यकृत से, यानी लीवर, लीवर से। अगला क्वेश्चन है, वृक्क किस jaiv prakram का हिस्सा है? तो वृक्क हिस्सा है उत्सर्जन का। अगला क्वेश्चन है, रेजिन किस पौधे का उत्सर्जी पदार्थ है? तो यह है चीड़ का।
अगला क्वेश्चन है, मूल रोम पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं जड़ में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन उत्सर्जी अंग है? तो ये है वृक्क उत्सर्जी अंग है। अगला क्वेश्चन है, किस ग्रंथि के कारण त्वचा एक उत्सर्जी अंग है? तो वह है स्वेद के कारण। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन किससे होता है? तो ये होता है फेफड़ा से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ अमोनिया के साथ मिलकर यूरिया बनाता है? तो ये बनाता है ऑक्सीजन। अगला क्वेश्चन है, परागनलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना किस प्रकार का अनुवर्तन है? तो यह है रसायन अनुवर्तन। अगला क्वेश्चन है, सजीव में निम्न में से कौन सा jaiv prakram पाए जाते हैं? तो पाए जाते हैं इनमें से सभी, यानी श्वसन भी, पोषण भी और जनन भी। अगला क्वेश्चन है, अमीबा अपना भोजन पकाता है, तो ये पकाता है कूटपाद द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मांसपेशी मांसाहारी जंतुओं की छोटी आंत की लंबाई शाकाहारी जंतु की तुलना में क्या होती है? तो कम होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक अपघटक है? तो है बैक्टीरिया एक अपघटक है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में सांस लेने और छोड़ने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो कहा जाता है श्वासोच्छ्वास। अगला क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन विहीन प्लाज्मा को क्या कहते हैं? तो कहते हैं सीरम। अगला क्वेश्चन है, निश्वास द्वारा निकली वायु में रहती है, तो वो रहती है CO2। अगला क्वेश्चन है, रक्त इनमें किसकी उपस्थिति के कारण लाल दिखता है? तो दिखता है हीमोग्लोबिन के कारण। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषी अंग है, तो वो है पत्ती का। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में CO2 gas उपस्थित है, तो उपस्थित है zero point zero three percent. अगला क्वेश्चन है, ग्रहणी भाग है, तो ये छोटी आंत का है। अगला क्वेश्चन है, हरे पौधे में पोषण की विधि कहलाती है, तो ये कहलाती है स्वपोषण। अगला क्वेश्चन है, अमीबा है, तो अमीबा क्या है? प्राणी समभोजी है। अगला क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो पाया जाता है एमाइलेज। अगला क्वेश्चन है, वसा का पाचन किसके द्वारा होता है? होता है लाइपेज के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ प्रारंभ आरंभ होती है? यह प्रारंभ होती है तो होती है मुख से।
अगला क्वेश्चन है, किस पाचक रस के प्रभाव से आमाशय में दूध थक्का सा जम जाता है? तो होता है रेनिन के प्रभाव से। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का हृदय प्रति मिनट कितनी बार धड़कता है? तो बहत्तर बार। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में रुधिर क्षमता है? तो ये क्षमता है बोमेन संपुट में। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक गुर्दे में कितने नेफ्रॉन होते हैं? तो होते हैं लगभग बारह लाख। अगला क्वेश्चन है, पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं? तो इनमें से सभी में रहते हैं, यानी पत्तियों में, छाल में, कोशिका रिक्तिकाओं में भी। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में कौन उत्सर्जी अंग नहीं है? तो उत्सर्जी अंग अग्नाशय नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हृदय मुख्य अंग है? तो हृदय मुख्य अंग परिवहन तंत्र का है। अगला क्वेश्चन है, पादप में जाइलम का कार्य है? तो है जल का वहन करना। अगला क्वेश्चन है, पौधे के वायवीय भागों से जल के रंध्रों द्वारा वाष्प के रूप में निष्कासन की क्रिया कहलाती है? तो ये कहलाती है वाष्पोत्सर्जन। अगला क्वेश्चन है, वाष्पोत्सर्जन एक क्या है? तो ये है शारीरिक प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन है, पौधों में निर्मित भोजन का एक अंग से दूसरे में जाने की क्रिया कहलाती है? तो ये कहलाती है परिवहन। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का सामान्य रक्तचाप होता है, यानी बीपी कितना होता है? मानव शरीर का 120 बाई अस्सी होता है, 120 बाई अस्सी। अगला क्वेश्चन है, वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कहते हैं? तो कहते हैं नेफ्रॉन। अगला क्वेश्चन है, बोमेन संपुट एवं ग्लोमेरुलस को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? बोमेन संपुट एवं ग्लोमेरुलस को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मेल्पी मेल्पिगियन कोश। अगला क्वेश्चन, मानव के 100 एम एल रक्त में उपस्थित यूरिया की सामान्य मात्रा होती है? तो होती है तीस एम जी, तीस मिलीग्राम। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के प्रत्येक वृक्क में वृक्क नलिकाओं की लगभग संख्या होती है? तो होती है एक मिलियन। अगला क्वेश्चन है, पौधे के उत्सर्जी पदार्थ है? तो है इनमें से सभी, यानी गोंद, टैनिन भी और रेज, रेजिन भी, गोंद भी, टैनिन भी और रेजिन भी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में जठर ग्रंथि की कौन सी कोशिका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्राव करती है? तो वो करती है भित्तीय कोशिका। अगला क्वेश्चन है, छोटी आंत में भोजन के पाचन में निम्नलिखित में से किस रस की भूमिका होती है? यहाँ पे होती हो जाएगा, तो होती है इनमें से सभी का, यानी पित्त रस का भी, अग्नाशय रस का भी और आंत रस का भी।
अगला क्वेश्चन है, आमाशय में भोजन के गाढ़े लेई की तरह के रूप को कहते हैं, यानी आमाशय में भोजन के गाढ़े लेई की तरह के रूप को कहते हैं काइम। अगला क्वेश्चन है, इनमें किसके द्वारा अमी अमीबा में अंतर्ग्रहण होता है? तो अमीबा में अंतर्ग्रहण होता है कूटपाद के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में पाचन क्रिया का आरंभ होता है तो मुख्य गुहा से होता है। अगला क्वेश्चन है, वाष्प वसा के पाचन में सहायक होता है तो होता है लाइपेज। अगला क्वेश्चन है, रक्षी कोशिकाएं पाए जाते हैं, रक्षी कोशिकाएं पाई जाती हैं पत्तियों में। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में CO2 का कितना प्रतिशत विद्यमान है? तो विद्यमान है zero point zero three percent. अगला क्वेश्चन, इनमें कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है? तो वह है हरित लवक। अगला क्वेश्चन है, श्वसन क्रिया में निम्नलिखित निम्नांकित किस गैस का ग्रहण किया जाता है श्वसन क्रिया में? तो यहाँ पे O2 को ग्रहण करते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफिल अणुओं को कहते हैं, तो कहते हैं प्रकाश संश्लेषी इकाई। अगला क्वेश्चन है, ट्रिप्सिन नामक एंजाइम पाया जाता है, तो पाया जाता है अग्न्याशयी रस में। अगला क्वेश्चन है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, तो ये आवश्यक है इनमें से सभी, यानी हरित लवक भी, सूर्य प्रकाश भी और CO2 तथा जल। अगला क्वेश्चन है, पेप्सिन नामक एंजाइम भोजन के प्रोटीन को बदल देता है, तो ये बदल देता है पेप्टोन में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन मनुष्य के मुख्य गुहा में पाई जाने वाली लार ग्रंथि नहीं है? तो वो बेनर्स नहीं है। अगला क्वेश्चन, निश्वास में निकली वायु में की का प्रतिशत बढ़ा रहता है, यानी निश्वास में निकली वायु में किसकी प्रतिशतता बढ़ी रहती है? तो बढ़ी रहती है CO2 का। अगला क्वेश्चन है, श्वसन की प्रक्रिया में खाद्य पदार्थों का क्या होता है? तो होता है विघटन। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में श्वसन वर्णक पाया जाता है, तो पाया जाता है हीमोग्लोबिन में। अगला क्वेश्चन है, दही के जमने में कौन सी क्रिया सहायक होती है? तो होती है किण्वन। अगला क्वेश्चन है, कीटों में प्रमुख श्वसन अंग है, तो है ट्रेकिया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा यौगिक कोशिकाओं में रासायनिक ऊर्जा का सार्वजनिक वाहक है? तो वह है एटीपी।
अगला क्वेश्चन है, श्वसन का वह चरण जिसमें ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज का आंशिक विखंडन होता है कहलाता है, तो कहलाता है अवायवीय श्वसन। अगला क्वेश्चन है, कोशिकीय धन कहा जाता है, तो कहा जाता है ग्लूकोज को। अगला क्वेश्चन है, अवायवीय श्वसन की पूरी प्रक्रिया कहाँ पूरी होती है? तो ये होती है कोशिका द्रव्य में। अगला क्वेश्चन है, एटीपी में फॉस्फेट की संख्या होती है, तो होती है तीन। अगला क्वेश्चन है, रक्त इनमें से किसकी उपस्थिति के कारण लाल दिखता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में सांस लेने और छोड़ने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो कहा जाता है श्वासोच्छ्वास। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य का मुख्य नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ है, तो है यूरिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, यूग्लीना में पदार्थों के परिवहन हेतु निम्नलिखित में कौन सी प्रक्रिया उत्तरदायी होती है? तो होती है विसरण। अगला क्वेश्चन है, रक्त का लाल रंग निम्नलिखित में से किस प्रोटीन की उपस्थिति के कारण होता है? तो होता है हीमोग्लोबिन के कारण। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन पौधे में जल संवाहक ऊतक है? तो है जाइलम। अगला क्वेश्चन है, फाइब्रिनोजिन रहित प्लाज्मा को क्या कहते हैं? तो कहते हैं सीरम। अगला क्वेश्चन है, रक्त में हल्के पीले रंग के चिपचिपे द्रव को कहते हैं, तो कहते हैं प्लाज्मा। अगला क्वेश्चन है, फुसफुस शिराएं हृदय के किस वेश में खुलती है? तो खुलती है बायां अलिंद में। अगला क्वेश्चन है, कौन सी रक्त कणिका मनुष्य के प्रतिरक्षा तंत्र का निर्माण करती है? तो करती है ल्यूकोसाइट। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन से यंत्र का उपयोग रक्तदाब मापने में किया जाता है? तो किया जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर का। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में ले जाने वाली रक्त वाहिनियां कहलाती है, तो कहलाती है धमनियां। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के लाल रक्त कोशिका में अनुपस्थित होता है, तो अनुपस्थित होता है केंद्रक। अगला क्वेश्चन है, वे पौधे जिनका पोषण सड़ी गली चीजों पर आश्रित रहता है उन्हें कहा जाता है, तो कहा जाता है मृतजीवी। अगला क्वेश्चन है, स्वपोषी भोजन के लिए आवश्यक है, तो आवश्यक है इनमें से सभी, यानी क्लोरोफिल भी, सूर्य प्रकाश भी, सी ओ टू एवं एच टू ओ एवं सी ओ टू दोनों। अगला क्वेश्चन है, इनमें कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है? तो वो है हरित लवक। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में सी ओ टू का कितना प्रतिशत है? तो है zero point zero three percent.
अगला क्वेश्चन है, इनमें किसके द्वारा अमीबा भोजन का अंतर्ग्रहण करता है? तो करता है कूटपाद के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, इनमें किस छिद्र के द्वारा ग्रसनी ग्रास नली नली से जुड़ा होता है? तो जुड़ा होता है निगल द्वार। अगला क्वेश्चन है, ग्रहणी भाग है तो ग्रहणी भाग आता है छोटी आंत का। अगला क्वेश्चन है, टायलिन परिवर्तित करती है या करता है तो करता है मंड को शर्करा में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसे पाचक रस स्रावित करने के लिए स्रावित करने की आवश्यक नहीं पड़ती? तो पाचक रस स्रावित करने की आवश्यक नहीं पड़ती मोनोसिस्ट को। अगला क्वेश्चन है, कौन सा एंजाइम प्रोटीन का पाचन अम्लीय माध्यम में करता है? तो वो करता है पेप्सिन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एंजाइम मनुष्य में अनुपस्थित है? तो है सेलुलोज। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में प्रोटीन का पाचन कहाँ शुरू होता है? तो होता है आमाशय में। अगला क्वेश्चन है, किस पाचक रस के प्रभाव से आमाशय में शुद्ध आमाशय में दूध थक्का सा जम जाता है? किस पाचक रस के प्रभाव से आमाशय में दूध थक्का जम जाता है? तो होता है रेनिन के प्रभाव से। अगला क्वेश्चन है, पौधे द्वारा CO2 लेने और छोड़ने की क्रिया को कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। अगला क्वेश्चन है, हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण में कच्ची सामग्री जल और किस कच्ची सामग्री का इस्तेमाल करते हैं? तो करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का। अगला क्वेश्चन है, कार्बन स्वांगीकरण या प्रकाश संश्लेषण में ऊर्जा का स्रोत है? तो है सूर्य प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, इनमें सामान्यतः किसका उपयोग कोशिका ऊर्जा उत्पादन के लिए होता है? तो होता है ग्लूकोज का। अगला क्वेश्चन है, श्वसन की क्रिया में खाद्य पदार्थों का क्या होता है? तो होता है विघटन। अगला क्वेश्चन है, पौधे में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहते हैं तो रह, रहते हैं रंध्र। अगला क्वेश्चन है, पानी एवं घुलित खनिज का पौधों में स्थानांतरित होता है तो होता है जाइलम नलिकाओं द्वारा। अगला क्वेश्चन है, पौधों में खाद्य पदार्थों के स्थानांतरण किस रूप में होता है? तो होता है सुक्रोज के रूप में। अगला क्वेश्चन है, फ्लोएम में फ्लोएम से खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधों में किस दिशा में होता है? तो होता है ऊपर से नीचे दोनों ओर, ऊपर से नीचे दोनों ओर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध या ऑक्सीजन रक्त ऑक्सीजनित रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में ले जाने वाली रक्त वाहिनियां कहलाती है तो वो कहलाती है धमनियां। अगला क्वेश्चन है, हृदय के व्यसनों का शिथिलन कहलाता है तो ये कहलाता है डायल डायस्टोल।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एमिनो अम्ल के विखंडन से बनता है? तो बनता है एन एच थ्री। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय में पाए जाते हैं तो पाए जाते हैं चार व्यस्म। अगला क्वेश्चन है, कवक में पोषण की कौन सी विधि है? तो विधि है मृतजीवी। अगला क्वेश्चन है, भोजन का पाचन किस प्रक्रिया की अभिक्रिया है? तो है उपचयन की। अगला क्वेश्चन है, रक्त क्या है? तो रक्त है ऊतक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन उत्सर्जी अंग है? तो है वृक्क। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य का मुख्य श्वसन अंग है, मत्स्य का मुख्य श्वसन अंग है तो वह है गिल्स। अगला क्वेश्चन है, भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो वह है उपचयन का। अगला क्वेश्चन है, पौधों में वाष्पोत्सर्जन किस भाग में होता है? तो होता है पत्ता में। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण द्वारा किसकी प्राप्ति होती है? तो होती है ग्लूकोज का। अगला क्वेश्चन है, रक्षी कोशिकाएं पाई जाती है तो ये पाई जाती है पत्तियां में। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? तो होते हैं चार। अगला क्वेश्चन है, मानव रक्त में उपस्थित यूरिया की सामान्य मात्रा होती है तो होती है बीस एम जी। अगला क्वेश्चन है, श्वसन क्रिया के दौरान कितनी प्रतिशत ऊर्जा ताप के रूप में निष्कासित होती है? तो होती है बीस परसेंट। अगला क्वेश्चन है, पौधों के वायवीय भागों से जल के निष्कर्ष की क्रिया कहलाती है तो वो कहलाती है वाष्पोत्सर्जन। अगला क्वेश्चन है, वह कौन प्रक्रम जिनके द्वारा शरीर में ऊर्जा का उत्पादन होता है वह कहलाता है? तो वो कहलाता है श्वसन। अगला क्वेश्चन है, कौन सी क्रिया सभी जीवों के लिए अनिवार्य है? तो है श्वसन। अगला क्वेश्चन है, मैग्नीशियम पाया जाता है तो मैग्नीशियम पाया जाता है लाल रक्त कण में। अगला क्वेश्चन है, कोशिका झिल्ली किस भा किस प्रकार की झिल्ली है? तो यह अर्धपरागम्य झिल्ली है। अगला क्वेश्चन है, दही के जमने में निम्नलिखित में कौन सी क्रिया होती है? तो होती है किण्वन। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय में पाए जाते हैं तो ये पाए जाते हैं चार व्यस्म, चार व्यस्म पाए जाते हैं मानव हृदय में। अगला क्वेश्चन है, मानव में डायलिसिस थैली है तो है नेफ्रॉन।
अगला क्वेश्चन है, रक्त में आयरन की कमी से होने वाला रोग है तो है एनीमिया। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है तो संबंधित है उत्सर्जन से। अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफिल वर्णक का अंग है तो है हरा। अगला क्वेश्चन है, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है तो है उपचयन का। अगला क्वेश्चन है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है तो आवश्यक है उपयुक्त में से सभी, यानी क्लोरोफिल भी, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल भी और सूर्य का प्रकाश भी। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण होता है तो यह होता है दिन में। अगला क्वेश्चन है, वयस्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कहते हैं तो कहते हैं नेफ्रॉन। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है तो बना रहता है प्रकाश संश्लेषण से। अगला क्वेश्चन है, पौधों में श्वसन क्रिया के अंतर्गत एडीपी के टूटने से कितने ऊर्जा मुक्त होती है तो इसमें से कोई नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है, इथाइल अल्कोहल किस प्रकार का श्वसन में रह बनता है तो बनता है अवायवीय में। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के सांस लेने और छोड़ने की क्रिया को कहते हैं तो कहते हैं श्वसन। अगला क्वेश्चन है, पादप में फ्लोएम वाहक होता है तो पादप में फ्लोएम वाहक होता है भोजन का। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन बाहर निकलता है तो जल से बाहर निकलता है। अगला क्वेश्चन है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है तो आवश्यक है सौर प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, इनमें किसके द्वारा अमीबा में भोजन का अंतःग्रहण होता है तो होता है केंद्रक के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है तो बना रहता है प्रकाश संश्लेषण से। अगला क्वेश्चन है, कूटपाद किसमें पाया जाता है तो पाया जाता है अमीबा में। अगला क्वेश्चन है, रक्त में हल्के पीले रंग के चिपचिपे द्रव को कहते हैं तो कहते हैं प्लाज्मा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में वृक्क संबंधित है तो ये संबंधित है उत्सर्जन से। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन उत्सर्जी अंग है तो उत्सर्जी अंग हो जाएगा वृक्क। वृक्क को इंग्लिश में किडनी भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है तो आवश्यक है इनमें से सभी, यानी सी ओ टू, क्लोरोफिल और सूर्य प्रकाश भी।
अगला क्वेश्चन है, यूरिया रक्त में कहाँ से प्रवेश करती है? तो वो प्रवेश करती है यकृत से यानी लीवर से। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है? तो है अग्न्याशय या अग्न्याशय। ठीक। अगला क्वेश्चन है, पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया होती है, तो यह क्रिया होती है माइटोकॉन्ड्रिया। अगला क्वेश्चन है, पादप में जाइलम उत्तरदायी है, तो ये उत्तरदायी है जल का वहन के लिए। अगला क्वेश्चन है, कूटपाद किसमें पाया जाता है? तो ये पाया जाता है अमीबा में। अगला क्वेश्चन है, एस्टोमाटा पौधे के किस अंग में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है पत्तियां में। अगला क्वेश्चन है, मानव हृदय का औसतन प्रकुंचन दाब हो दाब है लगभग, तो ये लगभग है 120 एम एम एच जी। अगला क्वेश्चन है, इनमें कौन प्रकाश संश्लेषी अंग है? तो है हरित लवक। अगला क्वेश्चन है, वाष्पोत्सर्जन कैसी प्रक्रिया है? तो है भौतिक। अगला क्वेश्चन है, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो वह है ऑक्सीकरण। अगला क्वेश्चन है, जठर ग्रंथियाँ कहाँ पाई जाती है? तो वो पाई जाती है आमाशय में। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषी अंगक है, तो वह है हरित लवक का। अगला क्वेश्चन है, वृक्क के संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को कहते हैं, तो कहते हैं नेफ्रॉन। अगला क्वेश्चन है, खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? तो ये पाया जाता है कॉकरोच में। अगला क्वेश्चन है, कोशिका झिल्ली किस प्रकार की झिल्ली है? तो है अर्धपारगम्य। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषी अंगक है, तो ये अंगक है हरित लवक का। अगला क्वेश्चन है, ऊतक कोशिकाओं के बीच अवस्थित डब्ल्यूबीसी सहित रक्त प्लाज्मा को कहते हैं, तो कहते हैं इनमें से सभी यानी ऊतक द्रव, लसिका भी बोलते हैं और लिम्फ भी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होता है। आपको क्वेश्चन कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।